Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ दो कच्चे आलू से बनी हुई बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। आप इसे शाम को चाय के साथ या फिर हल्की फुल्की भूख में बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और ये घर के ही रखे कुछ सामान से बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कच्चे आलू ले लिया है। इसे हम क्या करेंगे, सबसे पहले अच्छे से इसे धो के फिर हम इसके छिलका निकाल लेंगे। तो आलू को ना पहले अच्छे से धो लीजिए क्योंकि आलू में ना बहुत सारा मिट्टी रहता है। तो इसे अच्छे से धोने के बाद इसका हम छिलका निकाल देंगे और फिर हम इसे पानी में डालेंगे क्योंकि अगर इसे बाहर रखेंगे ना तो ये काला पड़ जाएगा। तो ये देखिए दोनों आलू के हमने छिलके निकाल लिए हैं। इसे अच्छे से धोने के बाद अब हम क्या करेंगे,
यहाँ पे मैंने एक कटोरी पोहा लिया है। इसे हम पहले एक से दो बार अच्छे से पानी से धो लेंगे ताकि पोहा का जो भी गंदगी है ना वो निकल जाए। तो ये देखिए हमने एक बार इसे अच्छे से पानी से धो लिया है। तो इस फिर से हम इसमें दोबारा से पानी डालेंगे और इसे एक बार और धो लेंगे। तो पोहा को हमने अच्छे से धो लिया। अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से फूल जाए पोहा। अब हम आलू ले लेंगे और इसमें हम कट लगाएंगे। तो आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में हमें कट कर लेना है। तो आलू को ऐसे कट कर के पानी में ही डायरेक्ट डाल दीजिए, नहीं तो ये काला पड़ जाता है। तो इसे ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में हमें कट करना है। तो ये देखिए हमने आलू को भी छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो ऐसे दोनों आलू को कट कर लीजिए और इसे अच्छे से फिर दो से तीन बार पानी से धो लीजिए। तो इधर पोहा जो है ना वो अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम इसे डालेंगे मिक्सर जार में। तो सारे पोहा को ना निकाल के हमें मिक्सर जार में डाल देना है। अब हम इसमें आलू डालेंगे जो हमने कट करके रखा था। अब हम इसमें एक प्याज डालेंगे जिसे हमने बड़े टुकड़ों में कट किया है। साथ में हम इसमें दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए जैसा आपको तीखा पसंद हो। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, तो बहुत ज़्यादा पानी ना डालें। साथ में यहाँ पे आधी चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसका ढक्कन बंद करके इसका हम स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया है।
तो इस बैटर को अब हम एक बाउल में डाल देंगे और साथ में हम इसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। तो इसे मिक्सर को ना हल्का सा धो के पानी डाल दें। तो जार में ना दो चम्मच के करीब पानी डाल के इसे धो के इसमें डाल दें।
इससे जो भी जार में बैटर बच जाता है ना, वो बर्बाद नहीं होगा।
इसे अब हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई भी कोई भी गांठ ना रहे इसमें।
अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें दो चम्मच सूजी डालेंगे और फिर से हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है ताकि सूजी जो है ना, वो बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। इस बैटर को ना हमें बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं करना है, मीडियम बैटर बना के तैयार करना है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने स्वाद के अनुसार नमक लिया है। अब हम इसमें वन चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच यहाँ पे गरम मसाला पाउडर लिया है। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच सफ़ेद वाली तिल डालेंगे, इससे इसका कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने कटा हुआ धनिया पत्ती लिया है। तो फिर से सारे मसाले को बैटर में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही कम मसाले का यूज़ किया है। आप चाहे तो इसमें चाट मसाला पाउडर और भी मसाले इसमें डाल सकते हैं। सिंपल मसाले से भी ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो इसे हम, हम हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा सा गर्म हो गया है। तो पहले तेज़ आंच में तेल को गर्म करके अब गैस को मीडियम कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, एक बार बैटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा बैटर को उठाते जाएंगे और हम इसे पकौड़े का शेप देते हुए तेल में डालेंगे। तो ऐसे ही थोड़ा-थोड़ा बैटर उठाते जाइए और तेल में डालते जाइए। तो एक बार में तेल में जितना आएगा ना उतना ही डालेंगे। तो यहाँ पे ध्यान रखें तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए और गैस को मीडियम रखें। तो मीडियम आंच पर दो से तीन मिनट तक हम एक साइड से इसे फ्राई होने देंगे।
तो ये देखिए नीचे से इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया है, तो इसे हम पलट देते हैं। तो इसे पलटने में भी जल्दबाजी ना करें, नहीं तो ये टूट जाएगा। जब ये नीचे से लगे कि हाँ सिक चुका है तभी पलटना है इसे। और फिर दूसरी साइड से हमें तीन से चार मिनट के लिए इसे फ्राई करना है। तो ये नाश्ता थोड़ा फ्राई होने में ना टाइम लेता है क्योंकि इसमें सूजी है। तो इसे ऐसे एक से दो बार अच्छे से उलट पुलट के इसे भी फ्राई कर लेना है ताकि इसमें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होना हो जाए और ये अंदर तक पक जाए। इसे स्लो आंच पे भी फ्राई ना करें, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा तेल सोख लेगी। तो बस नाश्ते में अच्छा सा कलर आने के बाद अब हम इसे निकाल लेंगे। तो सारे नाश्ते को ना एक एक करके प्लेट में निकाल लीजिए और बचे हुए नाश्ते को मैं ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो बस गर्मा गर्म कच्चे आलू और सूजी का नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ या फिर चटनी के साथ सर्व कीजिए।
घर में सभी को ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। छोटे बच्चे हो या बड़े, सबको ये नाश्ता पसंद आता है।
आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड में भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसे ही नई नई रेसिपी लाती रहती हूँ। तो मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।